अब हर इमोशन करो सेलिब्रेट एकदम लल्लन टॉप स्टाइल में। आ गए हैं लल्लन टॉप स्टिकर्स जो आपको मिलेंगे बॉबल के कीबोर्ड पर।
ऐसे स्टिकर्स के लिए डाउनलोड करें बॉबल कीबोर्ड, डाउनलोड लिंक पाएं डिस्क्रिप्शन में।
पहली सुर्खी तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद से है। 12 सितंबर की रात 10 बजे के करीब यहाँ एक इलेक्ट्रिक बाइक शोरूम में आग लग गई। देखते देखते आग ने शोरूम के ऊपर बने होटल को भी अपनी चपेट में ले लिया। घटना के वक्त वहां कम से कम 25 लोग मौजूद थे। इन्हें बचाने के लिए फायर फाइटर्स ने अभियान भी चलाया, लेकिन जिन्हें कोई रास्ता नजर नहीं आया वो जान बचाने के लिए होटल की खिड़कियों से कूद गए। अब तक इस हादसे में आठ लोगों के मरने की खबर है। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से घटना पर दुख जताया गया। साथ में ये ऐलान भी हुआ कि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से मृतकों के परिजनों को दो लाख और घायलों को पचास हजार की आर्थिक सहायता देंगे। इसी तरह तेलंगाना सरकार ने भी अपनी ओर से मुआवजा देने की घोषणा की है। दमकल विभाग और हैदराबाद पुलिस इस मामले में फॉरेंसिक जांच कर रहे हैं, जिसके नतीजे आने में कुछ वक्त लग सकता है। लेकिन शुरुआती जांच में आग लगने का कारण पहली मंजिल पर चार्ज हो रही बैटरीज को बताया गया। यहां से आगे की कहानी वही है जो हमारे यहाँ आग लगने की हर घटना में सामने आती है। जिस इमारत में शोरूम और होटल चल रहा था उसके पास दमकल विभाग का एनओसी नहीं था। फायर फाइटिंग के लिए जो उपकरण लगे भी थे वो काम नहीं कर रहे थे। हैदराबाद जैसे महानगर के बीचों बीच ये खेल बिना किसी की मिली भगत चल नहीं सकता। खबर है कि आग लगने की सूचना मिलने के बाद से ही इमारत का मालिक फरार है। दूसरी सुर्खी देश के नए अटॉर्नी जनरल से संबंधित है। मौजूदा अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का पांच साल लंबा कार्यकाल 30 सितंबर को खत्म हो रहा है। सरकार ने उन्हें 2017 में तीन बरस के लिए नियुक्त किया था। उसके बाद दो सेवा विस्तार भी दिए थे, लेकिन इस बार वेणुगोपाल ने संकेत दिए थे कि वो सेवा विस्तार नहीं चाहते। इसके बाद सरकार ने देश के दिग्गज वकीलों में से एक मुकुल रोहतगी से संपर्क किया, जिन्होंने सरकार के अनुरोध को स्वीकार कर लिया। ये जिम्मेदारी रोहतगी के लिए नई नहीं है। के के वेणुगोपाल से पहले वही देश के अटॉर्नी जनरल थे। रोहतगी के परिवार का कानून से पुराना रिश्ता रहा है। पिता अवध बिहारी रोहतगी वरिष्ठ वकील थे और दिल्ली हाई कोर्ट में जज भी रहे हैं। जहां तक प्रैक्टिस की बात है, रोहतगी ने उद्योग, फिल्म जगत और राजनीति से जुड़ी तमाम बड़ी हस्तियों के लिए जिरह की है। इसके अलावा वाजपेयी सरकार के कार्यकाल में वो अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल भी रहे। उस दौरान उन्होंने 2002 के गुजरात दंगों से जुड़े मामलों में तत्कालीन नरेंद्र मोदी सरकार, गुजरात सरकार का बचाव किया था। वैसे रोहतगी के एक गुण के मुरीद हर राजनीतिक दल हैं। जब भी सूबों में सरकार गिरने या बनने में कानूनी प्रश्न या अड़चन सामने आती है, उन्हें एक भरोसेमंद सलाहकार के तौर पर याद किया जाता है। मुकुल रोहतगी ने ऐसे कई हाई प्रोफाइल मामलों में राज्यों और केंद्र तक की पैरवी की है। अटॉर्नी जनरल एक संवैधानिक पद है। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर एक के तहत राष्ट्रपति एजी की नियुक्ति करते हैं। एजी यानी अटॉर्नी जनरल भारत सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार होते हैं। अगर भारत सरकार देश की किसी भी अदालत में कोई भी मामला लड़ रही है तो एजी वकील की भूमिका में आ जाते हैं। उनका हाथ बटाने के लिए सॉलिसिटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल की एक टीम भी होती है।
अगली सुर्खी, इस सुर्खी का संबंध एक विजुअल से है। यह है राजस्थान में खेल एवं युवा मामलों के मंत्री Ashok Chandna के एक ट्वीट की तस्वीर। चांदना के पास स्किल डेवलपमेंट और आपदा प्रबंधन जैसे कुछ और विभाग भी हैं। सो जब उन्होंने सीधे sachin pilot का नाम लेकर एक तल्ख ट्वीट किया तो बातें बनने लगी। 12 सितंबर को उन्होंने लिखा, मुझ पर जूता फिंकवा कर अगर sachin pilot मुख्यमंत्री बने तो जल्दी से बन जाएं, क्योंकि आज मेरा लड़ने का मन नहीं है। जिस दिन मैं लड़ने पर आ गया तो फिर एक ही बचेगा और ये मैं चाहता नहीं हूं। अब ये जानना जरूरी हो जाता है कि चांदना आखिर किस बात से नाराज थे। दरअसल 12 सितंबर को राजस्थान के Pushkar में गुर्जर नेता कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला की अस्थि विसर्जन के मौके पर आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान जब Ashok Chandna अपना भाषण देने पहुंचे तो उन पर जूते फेंके गए और sachin pilot जिंदाबाद के नारे लगाए गए। इस कार्यक्रम में लोकसभा सांसद ओम बिरला, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया और गहलोत सरकार में उद्योग मंत्री शकुंतला रावत भी मौजूद थी। हंगामा इतना बढ़ा कि चांदना को भाषण बीच में ही रोकना पड़ा। इसी तरह का विरोध शकुंतला रावत का भी हुआ। इस घटना को लेकर स्थानीय प्रेस में लिखा गया कि नारेबाजी कर रहे लोग पायलट समर्थक थे। अब राजस्थान पर नजर रखने वाले जानते हैं कि एक वक्त वो भी था जब sachin pilot चांदना का हाथ हवा में उठाकर उनके लिए मंच से प्रचार करते थे। लेकिन 2020 में जब पायलट बागी होने के लिए विधायकों समेत हरियाणा आए तब चांदना उनके साथ नहीं हुए। पायलट समर्थकों को ये बात तभी से साल रही है, इसीलिए चांदना का विरोध चल रहा है। इससे पहले भी दूसरे कांग्रेस विधायक चांदना को निशाने पर ले चुके हैं। इस असहजता का फायदा स्वाभाविक रूप से भाजपा नेता उठा रहे हैं, क्योंकि सब ट्विटर पर हो रहा है। भाजपा नेता भी टैग और रिट्वीट का आनंद ले रहे हैं। और ये पूरी मशक्कत क्या सिर्फ कांग्रेस के जो खेमे में अपनी दावेदारी की है या गुर्जरों का, गुजरों का एक छत्र नेता होने की है? कर्नल किरोड़ी बैंसला के अस्थि विसर्जन का मौका, sachin pilot के पक्ष में नारे और निशाने पर चांदना। लल्लनटॉप का सबसे ठस, ठेठ और ठसकदार बेबी आ गया है लल्लनटॉप का पॉडकास्ट जिसका नाम है बाजा, और ये बजेगा सिर्फ लल्लनटॉप ऐप पर।